नमस्कार, जय श्री कृष्ण। मैं Rakesh Pathak में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और उसी श्रृंखला में जो हम लोगों ने लघु पाराशरी की श्रृंखला स्टार्ट की है और जिस श्रृंखला के अंदर हम नौ श्लोक के बारे में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, उसकी व्याख्या कर चुके हैं, आज हम चलेंगे लघु पाराशरी के दसवें और ग्यारहवें श्लोक की तरफ। लघु पाराशरी, जैसा कि मैं पहले ही आपको बता चुका हूं, बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ज्योतिष के लिए, और जो इसको एक बार कर लेता है उसको ज्योतिष में बहुत आसानी हो जाती है किसी भी चीज की प्रेडिक्शन करने में या किसी भी कुंडली को एनालाइज करने में। तो आज हम चलेंगे दसवें और ग्यारहवें श्लोक की तरफ। ग्यारहवां और दसवां श्लोक जो है वो श्लोक हमारा केन्द्राधिपति दोष के बारे में कहता है कि केन्द्राधिपत्य दोषस्तु बलवान गुरु शुक्रियो, यानी गुरु और शुक्र को बलवान होने पर केन्द्राधिपत्य दोषस्तु, केन्द्राधिपति दोष होता है, केंद्र के अधिपति होने का दोष होता है गुरु और शुक्र को बलवान होने पर। पहली लाइन तो ये कहती है कि गुरु और शुक्र यदि कुंडली में आपके बलवान हैं और वो केंद्र के स्वामी हैं तो उनको दोष लगता है। मारकत्वे अपि च तयोर्मारक संस्थान संस्थित। फिर वो कहते हैं उन दोनों के मारक भी होने पर, मारक मतलब दूसरा या सातवें भाव का स्वामी वो हो, मारक भी होने पर और मारक स्थान पर बैठ जाने पर, दूसरे या सातवें भाव के स्वामी हो और दूसरे या सातवें भाव में वो बैठ गए तो अधिक दोष लगता है। ये इस श्लोक की दसवें श्लोक की दूसरी लाइन कहती है। अब उसमें क्या कहता है, नीचे क्या कहता है, नीचे कहता है ग्यारहवें श्लोक में, बुध बुधस्तस्तु तदनु चंद्रो अपि भवेत दनु त्वदित न रंध्राशत्व दोषस्तु सूर्या चंद्रमा सोर भवेते भवेत। इसमें ये बोलते हैं कि उसके बाद बुध और चंद्रमा को, बुधस्त धनु चंद्रो अपि, यानी बुध एवं चंद्रमा को भी दोष होता है, उनको भी दोष लगता है। और फिर कहा है न रंध्रशत्व, यानी कि अष्टमेश होने का दोष सूर्य और चंद्रमा को नहीं लगता। ये श्लोक में ग्यारहवें में कहा गया है। अब ये श्लोक हम थोड़ा डिटेल में पढ़ लेते हैं, एग्जाम्पल के साथ देख लेते हैं कि ये क्या कहना चाहते हैं। जैसे पहला श्लोक था कि गुरु और शुक्र यदि केंद्र के स्वामी हो कुंडली में और बलवान हो तो उन्हें केंद्राधिपति दोष लगता है। केंद्राधिपति दोष के अंदर होता क्या है?
और उसके साथ श्लोक में यह भी था कि अगर वो मारक स्थान के स्वामी हैं, केंद्रों में दो स्थान, केंद्रों में एक स्थान सातवां नंबर भी होता है, अगर वो उस केंद्र के सातवें नंबर के भाव में स्वामी भी हैं और वहां भी वो बैठे भी हैं तो वो और अधिक मारक हो जाते हैं, क्योंकि सातवां नंबर भी केंद्र में मारक स्थान कहलाता है। दूसरा और सातवां दो भाव हमारे मारक भाव कहलाते हैं, ये आप लोग सब जानते हैं। तो अब सब लोगों के माइंड में एक क्वेश्चन ये आना स्टार्ट हो जाएगा कि भैया जब जुपिटर और वीनस दो तो ग्रह हमारे इतने शुभ होते हैं कुंडली में जो हमको रिजल्ट देने वाले होते हैं, जुपिटर और वीनस तो कुंडली के अंदर बहुत अच्छे ग्रह होते हैं, ऊपर से वो ग्रह बहुत अच्छे हैं और अच्छे भावों के स्वामी हैं, मान लिया केंद्र के स्वामी हैं, तब तो उनका तो दोष लग गया उनमें तो, और दोष लग गया तो क्या होगा कि वो अपना रिजल्ट भूल जाएंगे, रिजल्ट उनका न्यूट्रल हो जाएगा। ये हमने देखा है कि केंद्र के स्वामी होने पर वो अपना शुभ अशुभ शुभत्व भूल जाते हैं, और अशुभ ग्रह केंद्र के स्वामी हो तो वो अपना अशुभत्व भूल जाते हैं। तो ये तो रिजल्ट नहीं मिल पाया, तो फिर क्या होगा? तो उसके बारे में साफ लिखा है कि देखिए ऐसा नहीं कि वो रिजल्ट नहीं देगा, रिजल्ट देगा, लेकिन अपने स्वतंत्र कारकत्वों के, क्योंकि हर ग्रह के अपने स्वतंत्र कारकत्व होते हैं। जैसे गुरु का स्वतंत्र कारकत्व है धन देना, ज्ञान देना, संतान देना, ये सब गुरु के स्वतंत्र कारकत्व हैं। गुरु की दशा हो या ये भाव आपके एक्टिव हो या ना हो तो भी धन मिल सकता है, ज्ञान प्राप्त हो सकता है, संतान प्राप्त हो सकती है, पति प्राप्त हो सकता है, क्योंकि गुरु पति का कारक भी है। तो जो स्वतंत्र कारकत्व होते हैं ग्रहों के, उनके फल भी मिलते हैं। तो ऐसे ग्रह जो केंद्र के स्वामी हो, जिनको केंद्राधिपति दोष लग गया है, तो जिन भावों में वो बैठे हैं वहां के फल तो वो नहीं दे पाएंगे, वहां के फल तो उनके न्यूट्रल हो गए, जो भाव उनके हैं, जिनके स्वामी हैं वो, लेकिन अपने स्वतंत्र कारकत्वों के फल वो अवश्य देंगे, या जिस ग्रह के साथ वो बैठे हैं उस ग्रह का भी फल वो अपने अंदर समाहित कर लेंगे। ये क्या चीज है, इसमें ये कहा जाता है कि देखिए युति का फल बहुत इंपॉर्टेंट होता है। युति में अगर दो ग्रह साथ बैठे हैं, बुध और शनि साथ बैठे हैं, तो जब बुध की दशा आएगी तो वो शनि का भी रूप धारण करेगा और कुछ फल शनि की तरह भी देगा, और जब शनि की दशा आएगी तो शनि बुध का रूप भी धारण करेगा और कुछ फल बुध की तरह भी देगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है समझना आपको। इसे बोलते हैं परिवर्तनीय फल, बोलते हैं परिवर्तित फल। युति के कारण जो होते हैं ये परिवर्तित फल होता है जिसको हम बोलते हैं। अब इसमें आया ठीक है, ये तो हम लोगों ने डिस्कस कर लिया कि भाई चंद्रमा बुध को दोष कम लगेगा क्योंकि वो थोड़े कम शुभ ग्रह होते हैं। बुध किसी के साथ हो अशुभ ग्रह के साथ हो तो वो अशुभ नहीं होता, चंद्रमा पक्ष बली हो तो वो शुभ हो जाता है, बुध अगर अकेला हो तो वो शुभ होता है, लेकिन वो गुरु और शुक्र के मुकाबले कम शुभ ग्रह होते हैं तो उनपे कम दोष लगता है। अब हम ये टेबल देखते हैं। इस टेबल में हम लोग देख रहे हैं कि विभिन्न लग्नों में कौन कौन से ग्रह को केंद्राधिपति दोष लगता है। जैसे अगर हम मेष लगन देखें, ये मेष लगन की कुंडली है, इसमें चंद्रमा चौथे भाव का स्वामी होता है, शुभ ग्रह है तो इसको केंद्राधिपति दोष लगा। शुक्र सातवें भाव का स्वामी होता है, सात नंबर राशि शुक्र की सातवें भाव में आती है, तो शुक्र भी केंद्र का स्वामी हुआ तो वो भी शुभ ग्रह है तो उसको भी केंद्राधिपति दोष लगा। दसवें भाव का स्वामी शनि होता है, शनि जो है वो नैसर्गिक रूप से अशुभ ग्रह है, पाप ग्रह है, उसको भी केंद्राधिपति दोष लगा। तो अब जिस लगा जिस मनुष्य की कुंडली मेष लगन की है उसके तो तीन तीन ग्रहों में केंद्राधिपति दोष लग गए, तो फल कैसे मिलेंगे उसको फिर? ना तो शनि फल देगा अपने भावों के, ना वीनस फल देगा अपने भावों के, ना मून फल देगा अपने भावों के। लेकिन ऐसा नहीं, केंद्राधिपति पर दोष होने का मतलब ये नहीं कि वो अपने स्वतंत्र कारकत्वों के फल नहीं देगा या जिनके साथ बैठा है उन ग्रहों के अनुसार वो फल नहीं देगा, संयुति के अनुसार वो फल देगा, अपने स्वतंत्र कारकत्वों के अनुसार वो फल देगा। इसी प्रकार अगर हम जैमिनी लगन देखें, जो जैमिनी लगन हमारा है यानी मिथुन लगन, मिथुन लगन में बुध चौथे भाव का स्वामी बनता है, जुपिटर बृहस्पति सातवें भाव का स्वामी बनता है और दसवें भाव का स्वामी भी बृहस्पति बनता है मिथुन लगन। तो अब जब मिथुन लगन में ये सब चीजें हो गई तो जुपिटर और शुक्र दोनों ग्रह इनके, बृहस्पति और बुध, ये दोनों ग्रहों पर केंद्राधिपति दोष आ गया। अब जब इन पे केंद्राधिपति दोष आ गया तो फिर ये कैसे अच्छे रिजल्ट दे पाएगा? दो शुभ ग्रह हैं, दोनों केंद्राधिपति दोष के अंदर आ गए। तो ये भी इसमें ध्यान देना होता है। और हमारी जो राशियां होती हैं तीन तरह की होती हैं, चर, स्थिर और द्विस्वभाव। एक, चार, सात, दस ये चर होती हैं, दो, पांच, आठ, ग्यारह ये स्थिर राशि होती हैं। उसके बाद जो तीसरी नंबर की राशि आती हैं तीन, छह और दस, बारह, ये हमारी द्विस्वभाव राशि होती है। तो द्विस्वभाव लगनों में अगर हम देखें, बेसिकली द्विस्वभाव लगनों में यानी जैमिनी में देखें, फिर वर्गों में देखें, वर्गो हमारा कन्या लगन हो गया, कन्या लगन में देखें तो जुपिटर चौथे भाव का स्वामी बनता है, वो भी नेचुरल बेनिफिक है, वो भी शुभ ग्रह है। जुपिटर सातवें भाव का स्वामी भी बनता है, वो भी तो नेचुरल बेनिफिक ग्रह है ही, शुभ ग्रह है। और बुध जो है वो नेचुरल बेनिफिक है, वो बनता है दसवें भाव का स्वामी। तो कहने का मतलब यह है कि दो दो ग्रह ऐसे हो जाते हैं जो शुभ ग्रह जो इस दोष में आ जाते हैं, तो उनके फल फिर हमें कैसे मिले, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है। तो नॉर्मली ये कह के छोड़ दिया जाता है कि भाई इसको केन्द्राधिपति दोष लग गया तो ये अपना शुभत्व भूल गया या ये अपना अशुभत्व भूल गया, अब ये अपने भावों के या जहां बैठा है वहां के फल प्रदान नहीं करेगा, क्योंकि वो भूल गया, न्यूट्रल हो गया वो कुंडली के लिए। कहीं कहीं ये भी बोला गया है कि अगर शुभ ग्रह पे केन्द्राधिपति दोष लगे तो वो अशुभ फल देते हैं, और अशुभ ग्रह पे केन्द्राधिपति दोष लगे तो वो शुभ फल देते हैं, जो कि गलत है। लघु पाराशरी में बिल्कुल सिंपल वे में सो समझाया गया है कि वो अपना तटस्थ हो जाते हैं और कुछ नहीं होते। केंद्राधिपत्य दोषस्तु बलवान गुरु शुक्रियो, इसमें साफ कहते हैं कि उनको केंद्र के अधिपति होने का दोष लगता है। और उससे पहले श्लोक में हमने बताया भी था, एक जो पहला श्लोक पढ़ाया आपको छठा या सातवां, उसमें लिखा भी है कि वो न्यूट्रल हो जाते हैं, ये ध्यान रखना है। तो अब आपका ये जैसे टेबल हो गई, इसके बाद हम लोग चलते हैं। यही बताया गया है इसके अंदर भी कि जैमिनी लगन है, अगर मिथुन लगन है तो उसमें मैक्सिमम केंद्राधिपति दोष होता है, क्योंकि जितने भी लॉर्ड ऑफ केंद्राज हैं, केंद्र के स्वामी हैं, वो सब नेचुरल शुभ ग्रह है, नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह। अच्छा, अब रिजल्ट कैसे मिलेगा, अब ये देखने वाली बात। अब बृहस्पति है, बृहस्पति को जैमिनी लगन में, मिथुन लगन में बृहस्पति, उसको कहाँ का स्वामित्व प्राप्त है, ये देखिए। मिथुन लगन अगर हम देखें तो बृहस्पति सातवें भाव का स्वामी है और बृहस्पति दसवें भाव का स्वामी। तो लग रहा है देखने में जैसे सातवें और दसवें भाव के रिजल्ट तो हमें मिल ही नहीं पाएंगे, फिर क्या होगा? लेकिन ऐसा नहीं है, बृहस्पति अपने कारकत्वों के हिसाब से अपनी दशा में रिजल्ट देगा। तो इसमें यही कहा गया है कि the native will obtain the result according to their strength of planets. जैसा प्लेनेट होगा, अगर प्लेनेट बलशाली है तो अच्छे रिजल्ट मिलेंगे उसके, उसके कारकत्वों के रिजल्ट शुभ मिलेंगे। अगर जुपिटर उच्च राशि का है मिथुन लगन की कुंडली में किसी का, तो ये पक्की बात है कि जुपिटर की दशा में वो जो जातक होगा वो बहुत ही एजुकेटेड होगा, बहुत ज्ञानी होगा, धन की प्राप्ति होगी, संतान का अगर उसका समय है तो संतान प्राप्ति होगी। और अगर जुपिटर बुध के साथ बैठा हुआ है कुंडली में, जुपिटर बुध के साथ बैठा हुआ है, तो बुध का कारकत्व क्या है? शिक्षा, बिजनेस करना, व्यापार करना। तो वो ऐसे जातक को बहुत शिक्षा देने का प्रयत्न करेगा, उसे कहेगा कि व्यापार करो, उसे कहेगा कि एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में सर्विस करो, कंसल्टेंट बनो, क्योंकि बुध जो है, बुध के ये कारकत्व है, तो बुध के कारकत्व भी शामिल हो जाएंगे उसके अंदर। जो मैंने बताया कि आपको परिवर्तित फल, युति का परिवर्तित फल जो होता है, वो भी ध्यान देने वाली बात है। तो ये हुआ कि it is certain that on the basis of relationship, natural tendency and signification of the planet will give their result as per their strength. तो स्ट्रेंथ ग्रह का मजबूत होना जरूरी है, ग्रह का पीड़ित नहीं होना चाहिए। अगर ग्रह पीड़ित है तो उसके स्वतंत्र कारकत्व जो है वो भी आपको अच्छे नहीं मिल पाएंगे। तो सिंपल सी बात है, ग्रह अशुभ ग्रहों से ग्रस्त है, अशुभ भाव में बैठा है और पाप ग्रहों से ग्रस्त है, पाप कतरी में है, तो अगर उसमें पाप प्रभाव ज्यादा है तो उस केस में तो उसके अच्छे फल में नहीं मिल पाएंगे। लेकिन केन्द्राधिपति दोष होने से हमको ये नहीं समझना चाहिए कि साहब इसके फल अब नहीं मिल पाएंगे, इसके फल मिलेंगे, लेकिन स्वतंत्र कारकत्वों के फल मिलेंगे ग्रह के अपनी दशा। आप जैसे ये केन्द्राधिपति दोष के बारे में एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, ये कुंडली है मिथुन लगन की, इसमें जुपिटर को केन्द्राधिपति दोष दिखाया गया है, क्योंकि जुपिटर जो है इसमें आप देखें तो सातवें और दसवें भाव का स्वामी, सातवें और दसवें भाव का स्वामी है जुपिटर। तो जुपिटर की दशा में सातवें और दसवें भाव के फल तो उनको नहीं मिल पाएंगे, लेकिन उसे कारकत्व मिलेंगे। सातवें और दसवें भाव के फल क्या है? इन दिस हॉरोस्कोप सेवंथ और टेंथ का दो लॉर्ड है जुपिटर, तो उसने सातवें भाव के और दसवें भाव के रिजल्ट तो नहीं दिए, थोड़ा सा मतलब उसने कम कर दिए, कर्म क्षेत्र के, विवाह क्षेत्र के रिजल्ट को उसने थोड़ा कम कर दिया, विवाह भाव को, वैवाहिक जीवन को थोड़ा कम कर दिया। कम कर दिया मीन्स कि थोड़ी खटपट या थोड़ी आर्गुमेंट्स होने लगे, या अगर शादी होने के समय था तो शादी में थोड़ा डिले हो गया। लेकिन उसका जो प्रोफेशन से रिलेटेड चीज थी वो उस पर फर्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि प्लैनेट जो है और नेटिव ने उसी समय में पीएचडी भी की और वेल्थ भी उसको मिली। क्यों? क्योंकि गुरु के स्वतंत्र कारकत्व थे। तो ज्ञान मिलेगा, धन मिलेगा, वो सब मिलेगा, उसको मिला। उसको विवाह से, विवाह के इतने अच्छे रिजल्ट नहीं मिल पाए, उसको कर्म क्षेत्र से इतने अच्छे रिजल्ट नहीं मिल पाए, लेकिन उसको पीएचडी उसकी कंप्लीट हुई, उसको धन धान्य से परिपूर्ण हुआ, ये सब चीजें मिली। तो कहने का मतलब ये है कि अगर केंद्र के स्वामी बन जाएं शुभ ग्रह, तो उनमें केंद्राधिपति दोष लगता है और वो अपने भावों के रिजल्ट्स में कमी आ जाती है या उन भावों के रिजल्ट्स को दे नहीं पाते।
उस केस में वो अपने स्वतंत्र कारकत्व को देते हैं और उस स्वतंत्र कारकत्व के रिजल्ट जो डिपेंड करते हैं वो डिपेंड करते हैं कि वो ग्रह कुंडली में किस कैसा है, सबल है या निर्बल है, प्लस किसके साथ उसकी युति है, उसके एसोसिएशन के हिसाब से भी ये फल देते हैं। तो आशा करता हूं आपको ये वाला श्लोक समझ में आया होगा। ये दसवां और ग्यारहवां श्लोक था, अगली बार हम बारहवां श्लोक पढ़ेंगे। समझ आया हो तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, बहुत मोटिवेशन बढ़ता है हमारा। इसके अलावा एडवांस astrology की क्लास मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं, तो जो लोग भी इच्छुक हों वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।